एक और जहां भारत अमेरिका के रिष्टे परवान चड़ रहे हैं तो वही पड़ों से मुल्क पाकिस्तान और अमेरिका के बीच तनाव गहराता जा रहा है दोनों देशों के रिष्टों में दरारे लगातार बढ़ती जा रही है या फिर यू कहें कि अमेरिका पाक के रिष्टों में तनाटनी का दौर शुरू हो चुका है और किसी भी वक्त दोनों के बीच जंग छिड़ सकती है ऐसा हम इसलिए बोल रहे है क्योंकि पाकिस्तान के एर फोर्स के चीफ सोहिल अमान ने सेना को अमेरिकी ड्रोंस को मार गिराने के सकता अदेश जारी किये है सोहिल अमान ने साफ कर दिया है कि पाक सेना एर स्पेस का उलंगन करने वाले किसी भी द्रोन को मार गिरा दें चाहे वो अमेरिका का ही क्यों न हो वैसे दो हफ्ते पहले अमेरिकी द्रोन ने अफगान सीमा से लगे पाकिस्तान के ट्राइबल इलाके में आतंकी कैम को निशाना बनाया था जिसमें तीन आतंकी मारे गए थे और शायद यहीं वज़े है कि अब पाकिस्तान को अपनी दहलीज पर अमेरिकी द्रोन की दस तक फूटी आख नहीं भा रही है वैसे हर अमेरिकी द्रोन हमले के पाथ पाकिस्तान का विदेश मंत्राले निंदा वाला बयान जारी कर देता था लेकिन इस बार पाकिस्तान ने भी जटा दिया कि किसी का भी द्रोन बर्दाश नहीं किया जाएगा NMF News की रिपोर्ट